Hi guys welcome to my channel तो भाई, इस समय बैठा हूँ SKODA OCTAVIA एल के में और आज की वीडियो का टॉपिक होने वाला है कि क्यों मैंने JEEP COMPASS ली SKODA OCTAVIA के ऊपर। तो यार देखो, मैंने शुरुआत करी थी टाइगुन और एक्स हंड्रेड से बट फिर मैंने जब जीप चलाई तो मेरे को प्रीमियम सेगमेंट का जो हमें फील आया ना मेरी पूरी फैमिली को, वो बहुत अच्छा लगा। तो हमने तब जीप जैसे मेरी ट्वेंटी सिक्स की पड़ी थी ऑन रोड ये टॉप वेरिएंट आता थर्टी थ्री का और इसका बेस वेरिएंट आता थर्टी का तो ऑलमोस्ट सेम प्राइस था। तो मैंने जीप क्यों ली और ये नहीं ली, उसका सबसे पहला रीज़न तो ये था कि मेरे पास पहले से ही सेडान है। तो एक तो वो था कि सेडान है और ऊपर से ना मतलब हम हम लास्ट ट्वेल्व ईयर से सेडान ही ओन कर रहे हैं। फोर्ड आइकन हो गई या स्कोडा रैपिड हो गई और वोक्सवैगन वेंटो हो गई तो हमें थोड़ा चेंज चाहिए था, इसलिए हमने जीप प्रेफर करी। अब अगर आप बात करोगे जीप में ना कुछ एडवांटेजेस इसके ऊपर जो थे ना, वो ये था कि ऑब्वियसली वो एस ज़्यादा प्रैक्टिकल थी मतलब उसका कंफर्ट ज़्यादा था because उसकी राइड क्वालिटी ज़्यादा वो थी और उसमें दूसरी चीज़ ये थी कि ground clearance main ground clearance था इंडियन कंडीशंस के हिसाब से जो ग्राउंड क्लियरेंस चाहिए होता है वो जीप में है, वो इसमें नहीं है। वो काफ़ी दिक्कत आती है और मैं फील भी कर चुका हूँ अब कंपस में बैठे होके ना कि वो फ़ायदा आता है। दूसरी चीज़ ये थी कि कंपस का क्या है एस का क्या है, वो रगेड होती हैं तो उन पर छोटा मोटा स्क्रैच व्रैच पड़ता है तो उन्हें कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है या फिर उन वो मतलब कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। इनमें क्या हल्की सी भी लग जाता है ना स्क्रैच तो बड़ा दुख होता है यार, बहुत स्लीक गाड़ी है और खासकर ये तो बहुत ही ज़्यादा स्लीक कार है। तो एक बात ये होती है और उसके अंदर ना जैसे ट्रैफ़िक में हो आप लोग ट्रैफ़िक में गाड़ियाँ ना बम्पर टू बम्पर में चलती है तो मेरा सर दर्द हो जाता है लिटरली हम लोगों का सर दर्द हो जाता है वेंटो में कि भाई कोई टच ना कर दे। और अब ऐसी गाड़ी होगी तो भाई मैं तो रो ही दूँगा अगर कोई टच कर देगा या फिर उस बंदे का क्या हाल करूँगा मेरे को समझ नहीं आएगा। इतना मतलब ऐसी स्लीक सी कार को अगर कोई बम्पर टू बम्पर ट्रैफ़िक में टच कर देगा तो मेरा दिमाग खराब हो जाए। लेकिन कंपस के साथ ना हमें दो बार टच कर चुके हैं पीछे पीछे बम्पर में बम्पर टू बम्पर ट्रैफ़िक में रियर एंड कर चुके हैं हमें और उसको कुछ नहीं हुआ। ऑब्वियसली ये सेडान है, इसकी बॉडी सॉफ्ट होती है और फिर इनमें पेंट नीचे पेंट है, उसमें तो क्लैडिंग है तो इस पर स्क्रैच पड़ जाते हैं अगर ये होती। तो ये भी एक रीज़न था। और सेडान इतना ओन कर चुके थे तो थोड़ा बोर हो गए थे। और बाकी क्या है कि कंपस भी इसकी वाली लग्जरी प्रोवाइड करती है, जैसे यहाँ पर सॉफ्ट टच इधर सॉफ्ट टच इधर सॉफ्ट टच इधर सॉफ्ट टच सारा वही है। मटेरियल क्वालिटी सेम है, बस फिट एंड फिनिश इसकी थोड़ी बेटर लगी। बट इसकी फिट एंड फिनिश ना वेंटो वाली नहीं है। इसमें भी ना जैसे आप देखोगे ना, ये देखो, ये थोड़ी आवाज़ सी आ रही है ना, ये कंपस में भी आती है, लेकिन ये वेंटो में नहीं आती तो ये है। बट भाई, इसका जो प्लस पॉइंट है ना कंपस के ऊपर, अभी हमने इसकी टेस्ट ड्राइव ली है, और भाई ये गाड़ी उड़ती है लिटरली उड़ती है, इस गाड़ी के पास कोई आ नहीं सकता, मैं आपको लिख के दे देता हूँ। कंपस तो मेरे को वेंटो के मुकाबले अंडर पावर लगती है, हमने मेरी ड्रैग रेसेस भी देखी है, वेंटो ने क्या हाल किया था, और वेंटो कोई ड्रैग रेस नहीं हारती। और मैं बता रहा हूँ आपको गाइस, ये हमने चलाई ना, ये वेंटो से तीन गुना ज़्यादा तेज गाड़ी है, तीन गुना ज़्यादा तेज, इस गाड़ी को कोई हरा नहीं सकता, ये इतनी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड कार है ना। जो लोग बोल रहे हैं ना कि ये गाड़ी परफॉर्मेंस ओरिएंटेड नहीं रहेगी, भाई चला के देखो फिर आप तुम लोगों को पता चलेगा क्या है ये गाड़ी। सुपर्ब है कंफर्ट ओरिएंटेड, ये परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गाड़ी है। इतनी गंदा खिंचती है भाई, इतना गंदा खिंचती है ना यार, मतलब यकीन ही नहीं हो रहा था। व्हील स्पिन पे व्हील स्पिन, व्हील स्पिन पे व्हील स्पिन मार रही थी, और ट्रिपल डिजिट स्पीड से ऐसे चढ़ती है, पता नहीं क्या है, इसके लिए कुछ मजाक सा चल रहा है।
थोड़ी सी क्वालिटी इसकी बेटर है ऑब्वियसली कंपस से बिकॉज़ ये थोड़ा ऊपर, आधा सेगमेंट ऊपर की गाड़ी है। बट यही था रीजन कंपस लेने का। बट अब जैसे होता है ना कंपस थोड़ी अंडर पावर्ड फील होती है वेंटो के कंपैरिजन में, और अब इसकी टेस्ट लेने के बाद तो बहुत अंडर पावर्ड फील होगी। बिकॉज़ वो है उसमें, लेकिन हैंडलिंग हो गई और राइड क्वालिटी होगी स्टेबिलिटी होगी, वो यही वाली ऑफ़र करती है वो। तो ये चीज़ है तो यही रीज़न था कि मैंने कंपस ली। मैंने कंपस जब ली थी तो मैंने उसको 700 या उन सबसे फिर बाद में कंपैरिजन छोड़ ही दिया था बिकॉज़ वो एक लग्जरी सेगमेंट आ जाता है और वो बैच वैल्यू भी प्रोवाइड करती है स्कोडा वाली। तो ये था और हमने इसलिए OCTAVIA नहीं ली क्योंकि हम फिर लग्जरी सेगमेंट ही देख रहे थे, जैसे जीप हो गई ये हो गई या टिगवान हो गई तो हमें जीप प्रेफर करी और इसलिए हमने जीप ली। बट यार OCTAVIA नो डाउट बेटर बहुत अच्छी कार है मतलब बेटर तो नहीं बोलूँगा, बहुत अच्छी कार है और मोस्ट प्रोबेबली यही रिप्लेस करेगी भाई वेंटो को। अब जब हमने इसकी टेस्ट ड्राइव भी ले लिया है ना, यही रिप्लेस करेगी वेंटो को। इतनी फ़ैन हो गया है ना हम, तब हमने इसकी टेस्ट ड्राइव नहीं ली थी जब हमने कंपस ली थी और अब लग रहा है अगर टेस्ट ड्राइव ली होती ना तो शायद से कंपस नहीं आती। बाकी काफ़ी अच्छी कार है ये, बस थोड़ा सा यही है, देखो जैसे इसमें देखो ना दाग लग गए हैं, टेस्ट ड्राइव वाला व्हीकल है, बट दाग लगने का बहुत डर है। सेम वैसे कंपस में भी है। तो यही रीज़न था कि मैंने कंपस ली, हमने कंपस ली OCTAVIA के ऊपर, बट नो डाउट ये मेरी ड्रीम कार रहेगी। और वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना ऐसी बड़े सी वीडियो के लिए। अभी अगली वीडियो में मिलता हूँ, अभी के लिए बाय।